नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ मुस्कान झा। बिहार में मानसून ने दस्तक दे दी है और दस्तक उसने अपने समय से दो दिन पहले ही दे दी है और दस्तक देने के बाद कई जिलों में भयंकर बारिश हो रही है। साथ ही आपको बता दें कि मौसम विभाग ने भी कई जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। बिहार के दक्षिण और पश्चिम इलाकों में हुई काफी बारिश के कारण तापमान में गिरावट आई है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जारी करते हुए बताया है कि 21 जून तक उत्तर पश्चिम बिहार के जिलों में सामान्य से अधिक बारिश होगी। पश्चिम चंपारण, सिवान, पूर्वी चंपारण और गोपालगंज में ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। इसके अलावा उत्तर मध्य बिहार में 19 जून तक ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है, जिसमें से सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर और समस्तीपुर सहित जगह भी शामिल हैं। वहीं हम सरकार और नगर निगम की लापरवाही भी देख सकते हैं। सरकार और नगर निगम के वादे भी बारिश की तरह बहते हुए नजर आ रहे हैं। नगर निगम हर साल ये कहती है कि वो तैयार है बारिश से लड़ने के लिए, लेकिन सारी बातें धरे के धरे रह जाते हैं। अभी कुछ दिन पहले ही बारिश शुरू हुई है और हाल बेहाल है। हर जगह पानी पानी हो चुका है, कई घरों में पानी प्रवेश कर चुका है। एक तरफ जहां हम कोरोना और फंगस से लड़ रहे हैं, वहीं जगह-जगह जमा पानी के कारण कई तरह की नई बीमारियां का भी डर है। साथ ही कीड़े मकोड़े का भी डर है पानी जमा होने के कारण। कुछ दिन पहले ही घंटों भर की बारिश के कारण राजधानी Patna का हाल बेहाल हो गया। कुछ दिन पहले कुछ घंटे की बारिश के कारण Patna डूबी हुई नजर आई, जहां पे कई इलाकों में पानी घुटना भर जमा हो गया और कई सारे जगह डूबे रहे। अभी तो बारिश की शुरुआत है, करीब एक महीना मानसून रहने वाला है। आलम यह है कि आखिर कैसे इससे हम निपटेंगे। वहीं ज़्यादा बारिश होने के कारण बाढ़ की भी स्थिति बन जाती है। अगर हालात यही रही तो आने वाले समय में लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। फिलहाल खबरों में सिर्फ इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए dtvbharat को Subscribe करें और फॉलो करें फेसबुक और ट्विटर पर। धन्यवाद।